जो मेरी कंट्रीब्यूशन है वास्तु के जगत में, मैं आपसे वो शेयर करता हूं। और मेरी भी क्या है, समझा दिया गुरु ने, इंजीनियर था, प्रोसेस चार्ट बना दिया, अपनी सहूलियत के लिए बनाया था। कभी ये नहीं सोचा था कि मैं पढ़ाऊंगा। मैं एक अच्छा टीचर नहीं हूं, सच में मैं अच्छा टीचर नहीं हूं। क्यों? अच्छे टीचर तो मेरे माता पिता हैं। मेरे पिताजी साइंस के बहुत अच्छे टीचर थे, मैथमेटिक्स के बहुत अच्छे टीचर थे, उनके पढ़ाए आईएएस भी बन गए, साइंटिस्ट भी बन गए, बड़े बड़े लोग बन गए, वो अच्छे टीचर थे। मेरी माता वो इंग्लिश की लेक्चरर रही, वो एक अच्छी टीचर रही, हिस्ट्री की लेक्चरर रही, वो एक अच्छी टीचर रही। उन्होंने मुझे कुछ संस्कार दिए और मैं उन संस्कारों का विरोध करता था, क्योंकि माहौल जो था वो उन संस्कारों को अलाउ नहीं करता था। माहौल कुछ और था, गांव का माहौल, पर संस्कार कुछ और थे। कभी इस नाते कि ये हमारे खानदान की परंपरा नहीं है, कभी इस नाते तुम्हारे दादा परदादा ने क्या किया, कभी नाना परनाना ने क्या किया। वो एक बाल सुलभ मन के ऊपर कुछ चीज़ें डाल रहे थे और मैं कहता था ऐसा नहीं होता, लोग झूठ बोलते हैं, धोखा देते हैं। माँ कहती थी नहीं बेटा, दादाजी कहते थे बेटा चीनी का प्रॉमिस करके नमक मत दे देना किसी को। क्या समझ में आया? चीनी का प्रॉमिस करके नमक नहीं देना, और प्रॉमिस करना एक किलो का, और गारंटी अपने अंदर करना कि एक किलो सौ ग्राम जाए उसके घर, ताकि वो जाके कहे लाले को अकल नहीं है, पर वो हर बार तुमसे खरीदेगा। आप समझ रहे हो संस्कार कैसे काम करते हैं? तुम अपने क्लाइंट को ओवर कमिटमेंट मत करना। हाँ, मैं ये कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा, तुमसे कुछ नहीं होना। ढपोल शंख मत बनना। क्लाइंट कह रहा है कि अपना ये प्रैक्टिकल गोल है, ये पूरा हो, तुम कहोगे इससे दस गुना क्यों ना हो। बात करने के लिए, उसको ब्रेनस्टॉर्मिंग करवाने के लिए तो ये जरूरी है कि भाई साहब दस गुना कैसे हो सकता है, ताकि तुम्हारे रेफरेंस पॉइंट बन जाए। पर तुम कमिटमेंट मत करना कि मैं दस गुना कर दूंगा। तुम कहना जी मैं पहले फेज में बैलेंसिंग करता हूं, दूसरे फेज में बैलेंसिंग करता हूं। बार बार मनस कहां लाना, बैलेंसिंग करता हूं। और फिर जो ईश्वर इच्छा।
एक दो तीन बार में ये काम करना, उसके पहले दिन की समस्याएं और टारगेट्स को लिख लेना। रिजल्ट ऐसा आए कि सौदा तो हुआ था एक किलो का, एक किलो का सौ किलो कैसे हो गया? ये आश्चर्य, ये विस्मय उसके लिए छोड़ देना। जो लोग प्रैक्टिस करते हैं, कितने लोग हैं जो एस्ट्रो वास्तु प्रैक्टिस करते हैं? हाथ खड़ा करिए। अपने अंदर झांकना, अपने अंदर झांकना, तुम अकेले में बैठ के क्या तुम ऑथेंटिक हो, या एक किताब से एक नुस्खा पढ़ा और उसको चिपका के अपने आप को महान समझ रहे हो? तुम्हारा नुकसान हो रहा है, दुनिया में किसी का नहीं हो रहा। तुम अपने फायदे के लिए पहले अपने अंदर यह धारणा लाओ कि मैं दूंगा तो एक्यूरेट और शुद्ध दूंगा। फिर तुम्हारे पारखी हैं, हैं, तुम्हें चिंता नहीं करनी कौन पारखी है, तुम्हारा अधिकार क्षेत्र नहीं है। मेरे गुरुजी ने कहा मेरा काम है तुम्हें इतना तपा देना, इतना तपा देना कि तुम ग्रेफाइट कार्बन से डायमंड बन जाओ। ग्रेफाइट से डायमंड की यात्रा दो ही चीजों की है, प्रेशर और ताप। Heat and pressure converts a graphite into, और डायमंड माइन पे क्या बोर्ड लगा है? Dig here, guaranteed, best category, सस्ते दामों पर डायमंड उपलब्ध है, कहीं बोर्ड लगा है? तो कौन खोज लेता है डायमंड को? कौन खोज लेता है? किसी की प्रकृति ऐसी है जिसने खोदा खादी करके सिर्फ डायमंड ही खोदने हैं, उसकी प्रकृति वो उस पे छोड़ दो, क्योंकि तुम्हारे काम का वो है। नहीं तो जरकॉन भी है, मिलता है। जो जरकॉन पहन के खुश है उसके लिए वो लोग ठीक हैं। टोटकों की किताब पढ़ी, उनको एक टोटका दे दिया क्योंकि उनको टोटका ही चाहिए, पर तुम डायमंड देना, और यही मैं सिखाना चाहता हूं। तुम तप जाओ, तुम डायमंड हो जाओ। फिर एक है जिसको बेस्ट रिसोर्सेज चाहिए। कौन होता है बेस्ट रिसोर्सेज वाला? फायर एंड, वो खोद ही लेगा, क्योंकि सारी माइंस भी उसकी हैं धरती पे। उसी को समझता है, उसी को परख है। कोई बात नहीं, तुम्हारा डायमंड है ना टूटेगा, ना घिसेगा, ना स्क्रैच आएगा, और जहाँ जाके चमकेगा, उसकी चमक को देख के जो वहाँ खड़ा है वो तुम्हारे पास आएगा।